Welcome to YouTube channel jk gossips. आज की इस वीडियो में आपसे डिस्कस करने वाले हैं J K S S B J and K services selection board की तरफ से एक नया नोटिफिकेशन जो निकल करके सामने आया है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि कल की डेट में सात तारीख को एक नोटिफिकेशन आया था, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट्स अनाउंस करी गई थी। उसमें बताया गया था, एक लिस्ट भी अपडेट की गई थी जिसमें स्टूडेंट्स के नाम थे, कैंडिडेट्स के नाम थे जिन्हें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है और सर्टिफिकेट्स के फॉर्मेट उसमें दिखाए गए थे आपको। तो आज की ये जो वीडियो है इसमें आपसे डिस्कस करने वाले हैं उसी नोटिफिकेशन के अगेंस्ट एक और नोटिफिकेशन जो है ऑफिशियली वो JKSSB की तरफ से निकाली गई है। जैसे कि आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई पड़ रहा है Revised Notification। अब इसमें क्या है वही आपसे डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो एंड तक देखिएगा क्योंकि आपके डाउट्स कई तरह के इसी वीडियो में जो है वो क्लियर होने वाले हैं। तो देखिए सब्जेक्ट किस बारे में है, ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर के है जो कि JKSSB Class IV के कैंडिडेट्स की होने वाली है। सबसे पहले प्रोविजनली शॉर्टलिस्ट किया गया कैंडिडेट्स को, अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया। इसमें क्वालिफिकेशन के लिए भी कहा गया था कि मिनिमम जो है मैट्रिक रहेगी और मैक्सिमम टेन प्लस टू है। तो अब क्या है कि बोर्ड ये जो नोटिफिकेशन दोबारा निकाली है वो इसलिए निकाली है क्योंकि सामने यहाँ पर देखिए क्लियरली लिख रखा है कि board is continuously receiving queries from the candidates. Board को कैंडिडेट्स की तरफ से जो क्वेश्चंस हैं उनके वो लगातार सामने आ रहे थे, अभी भी सामने उनके आ रहे हैं कि उनका नाम जो है वो एक जगह है कहीं उस डिस्ट्रिक्ट के अगेंस्ट नहीं है जहाँ पर उन्होंने फिल करा था, या मल्टीपल जो उन्होंने वो फिल करी थी जो अभी वो चाहते हैं उस पर नहीं है, या मतलब कि कैंडिडेट्स का जो चाह रहे थे इस तरह से नाम होना शो होना चाहिए वो नहीं हो रहा, या कैंडिडेट्स ये कह रहे थे कि हमारे मार्क्स पिछली वाली जो लिस्ट आउट हुई थी जिसमें उनके स्कोर कार्ड दिखाए गए थे उसमें जितने मार्क्स थे कल वाली डेट में जो सात तारीख को स्कोर कार्ड आया है उसमें सेम मार्क्स नहीं है, उनके मार्क्स में अल्ट्रेशन है, कम है किसी के मार्क्स। तो उसको लेकर के काफ़ी सवाल जो थे बोर्ड के पास आ रहे थे। तो उसके रिस्पॉन्स में बोर्ड ने ये आंसर इस नोटिफिकेशन में दिया है। देखिए सामने दिखा है कि ये जो पब्लिशिंग की गई है कैंडिडेट्स की इस लिस्ट में, ये सिर्फ इंटीमेशन है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर के कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप आ सकते हैं, आपका लिस्ट में नाम है, सिर्फ यही पर्पस है इस लिस्ट में पर्टिकुलर इन कैंडिडेट्स का नाम लाने का। यानी कि आप मार्क्स की तरफ ध्यान मत दीजिए कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाली इस लिस्ट में आपके कितने मार्क्स हैं, आपको सिर्फ फाइनल लिस्ट को ध्यान में रखना है, जो इससे पहले लिस्ट आई थी उसको ध्यान में रखना है और अपने मार्क्स को जो आपके मार्क्स थे उन्हीं मार्क्स को लेकर के चलना है। आप सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएं जो कि पंद्रह तारीख से शुरू होने वाली है। जैसा कि आप जानते हैं पंद्रह सात दो हज़ार इक्कीस से शुरू होने वाली है। तो यहाँ पर क्लियरली लिख रखा है, ये देखिए, ये आप खुद भी चाहे तो पढ़ सकते हैं कि सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कैंडिडेट को बुलाना है, इसीलिए हमने ये लिस्ट में कैंडिडेट्स के नाम अनाउंस किए हैं, पब्लिश करे हैं। मार्क्स की तरफ ध्यान मत दीजिए, तो प्रोविजनली जो शॉर्ट लिस्ट किया गया था कैंडिडेट्स को, उसमें जो मार्क्स थे उन्हीं के मार्क्स को ध्यान में रखा जाएगा। बाकी इस नोटिफिकेशन में आपको सिर्फ नाम बताए गए हैं, बाकी डिटेल्स करीब करीब सेम ही हैं जो पिछली नोटिफिकेशन में आपको दिखाई गई थी, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। यहाँ पर वही documents, copy of online application form, date of birth, date of birth certificate, इसमें टेंथ का डिप्लोमा या मार्क्स कार्ड, दोनों में और है, कोई एक लेकर जा सकते हैं। रिजर्वेशन कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर है तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट, टेन प्लस टू की मार्कशीट या डिप्लोमा, दोनों में से कोई भी एक लेकर जा सकते हैं, या कोई भी और documents as per the advertisement आपने अप्लाई किया था उसके लिए। अब सर्टिफिकेट्स कौन से ले जाने हैं वो भी जी ए डी की साइट पर आपको मिल जाएंगे, या आपको लास्ट वीडियो में हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया था, वहाँ से आप सर्टिफिकेट देख करके, फॉर्मेट देख करके तो आप प्रिंट आउट निकलवा करके तो लेकर जा सकते हैं। एक और बात इसमें यहाँ पर लिख रखा है, कई स्टूडेंट्स के ये भी सवाल हैं कि हमारी क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू तक ही है, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो उसके लिए एफिडेविट बनाना पड़ेगा। यहाँ पर क्लियरली लिख रखा है, देखिए, before first class magistrate affidavit बनवाना है, अटेस्ट करवाना है फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट मजिस्ट्रेट से, वहाँ पर लिखवा करके कि मेरी मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है वो मैट्रिक और मैक्सिमम जो है टेन प्लस टू है, इससे ज़्यादा मैं नहीं पढ़ा हूँ। और वो डेट यहाँ पर अट्ठाईस आठ दो हज़ार बीस, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार बीस तक आपकी क्वालिफिकेशन मैक्सिमम जो थी वो टेन प्लस टू थी। अगर इससे ज़्यादा आपकी क्वालिफिकेशन होती है तो आप इस जॉब के लिए एलिजिबल नहीं हैं, आपको आउट कर दिया जाएगा। बाकी पीडीएफ आप डाउनलोड करके JKSSB की साइट से देख सकते हैं, J K S S B dot N I C dot in. Certificates के फॉर्मेट्स इस पीडीएफ में भी आपको मिल जाएंगे। अगर आप डायरेक्टली डाउनलोड करना चाहते हैं तो इससे पिछली वीडियो में लिंक दिया है, वहाँ पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। कैंडिडेट्स के नाम यहाँ पर भी दे रखे हैं, तो लिस्ट सेम ही है। मार्क्स की तरफ ध्यान मत दीजिएगा, इसमें आपका नाम पब्लिश करने का सिर्फ एक ही मकसद है, आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाना। मार्क्स अगर आप देखने हैं तो आप उन्हीं मार्क्स को फाइनल लेकर के चलिए जो आपकी प्रोविजनल जो शॉर्ट लिस्ट आई थी इससे पहले उसमें मार्क्स आपके अपलोड थे, उन्हीं मार्क्स की तरफ आप ध्यान दीजिए। इन मार्क्स को आप इग्नोर करिए फ़िलहाल के लिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। कोई आपकी और कोई क्वेश्चन होता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you, जय हिंद।